बीसी पार्ड फर्स्ट, और्गेनिक केमेस्ट्री, सेकिंड फेपर युनिट फर्स्ट का जो नक्स टॉपिक हम आज ले रहे हैं वो है इंडक्तिव इफेक्ट एंड फिल्ड इफेक्ट पहले हम लेते हैं इंडक्तिव इफेक्ट प्रेर्णिक प्रभाव एक सा सायोजी बंद में एलेक्ट्रोन यूग में ज्यादा एलेक्ट्रोन नेगेटिव एटम की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं तो उसके कारण electron negative atom पर partially negative तथा दूसरे atom पर partially positive चार्ज आ जाता है यहां हम एक example लेते हैं chloroethene का chloroethene के अंदर chlorine क्योंकि ज़्यादा electron negative होने के कारण उस पर partially negative चार्ज आ जाता है और C1 atom पर partially positive चार्ज आ जाता है चार्ज की कमी को पूरा करने के लिए C1 atom अब C2 से electron अपने और खीशता है जिसके कारण उस पर भी partially positive चार्ज आ जाता है अधा अनुओं में रिन विद्धूती या धन विद्धूती परमानू या सम्हूं की उपस्तिती के कारण electron विन्यास में जो विक्षो पुद्धपन होता है उसे प्रेणिक प्रभाव कहते हैं अब हम लेते हैं inductive effect के types inductive effect को दो भागों में बाटा गया है इसके दो प्रकार है पहला है minus I effect रिनात्मत प्रेणिक प्रभाव जब परमानू या सम्हूं की electron बंदूता या electron attract करने की शमता hydrogen atom से अधिक होती है तो उसे minus I प्रभाव कहते हैं hydrogen atom से अगर उसकी electron को attract करने की शमता जादा हो किसी ग्रुप की तो वो minus I प्रभाव वाले ग्रुप होते हैं जैसे chlorine, bromine, iodine, COH ग्रुप, NO2 ग्रुप, etc दूसरी जो टाइप है वो है plus I effect धनात्मक प्रेणिक प्रभाव जब परमानू या सम्हूं की electron बंदूता या electron आकर्शन शमता hydrogen परमानू से कम हो तो उसे plus I effect कहते हैं इसके उधारण हम लेते हैं deuterium, CS3 group, CS2R, CH2, etc deuterium अधिक परमानू त्रिज्या के कारण plus I प्रभाव दर्शाता है अब इस टाइप के बाद में हम लेते हैं प्रेणिक ये प्रभाव का भोतिक गुणों पर प्रभाव कि जो inductive effect है उसका भोतिक गुणों पर क्या प्रभाव पड़ता है influence of inductive effect on physical properties first हम लेते हैं dipole moment inductive effect के कारण covalent bond में dipole बन जाते हैं क्योंकि एक ज्यादा electro negative होने से उस पर partially negative charge आ जाता है item पर तो दूसरे के उपर partially positive आ जाता है तो उस bond के अंदर dipole बन जाते हैं जिससे उसके अंदर दीधरुवी गुणा आ जाते हैं और उसी के according यह हम उधारन लेते हैं CS3I उसका dipole moment 1.64 डिबाई होता है इसी दरीके से CS3BR उसका 1.79 डिबाई CS3CL 1.83 डिबाई इसका dipole moment उसके अंदर आ जाता है दूसरा जो property लेते हैं वो है strength of acids कार्बोक्सलिक एसीड की strength inductive effect पर निर्भर करती है इसके आधार पर हम यह बता सकते हैं कि कार्बोक्सलिक एसीड के group में कौन सा एसीड ज्यादा strong होगा जैसे हम एक एक एक्जामपल लें पहले acetic acid और propionic acid तो acetic acid ज्यादा strong होगा क्योंकि propionic acid में methyl group के plus high effect के कारण OH group में से proton कम आसानी से निकलता है और हम यह जानते हैं कि जितना जल्दी proton निकलता है वो उदनाई strong acid होता है तो यह यहाँ पर हम इसके inductive effect के आधार पर समझाते हैं acetic acid को यदि formic acid से तुलना करें तो formic acid ज्यादा strong होगा क्योंकि उसमें कार्बोक्सलिक acid के साथ केवल hydrogen जुडा हुआ रहता है जबकि acetic acid में CS3 के plus eye effect के कारण formic acid जितना जल्दी से proton नहीं निकलता है तो यहाँ पर हम इसको inductive effect से इसकी strength को समझाते हैं इसके साथ साथ हम एक example और लें और वो example हम लेते हैं इसमें acetic acid versus chloroacetic acid chloroacetic acid ज्यादा strong होगा क्योंकि chlorine का minus eye effect होता है और उसके कारण OH group आसानी से proton दे देता है dichloro और trichloroacetic acid और अधिक strong होते जाएंगे क्योंकि उनमें minus eye effect डालने वाले chlorine परमाणू की संख्या बढ़ती जाती है अता किसी अमल में minus eye effect डालने वाले जितने अधिक ग्रूप होंगे वो acid उतना ही strong होगा और जितने अधिक plus eye effect डालने वाले ग्रूप जुड़े होंगे वो उतना ही दुर्बल अमल होगा इस तरीके से हम इस inductive effect से acid की strength को समझा सकते हैं next जो हम लेते हैं वो है strength of bases शारों की सामर्थि ammonia और tertiary amine की basic strength को भी inductive effect के base पर समझाया जा सकता है शारों की strength nitrogen पर present एका की electron यूग्म की उपलबदता पर depend करती हैं इसलिए plus eye effect वाले ग्रूप nitrogen पर present एका की electron यूग्म की presence को बढ़ा देते हैं इसलिए alkyl amine ammonia से ज्यादा basic nature के होते हैं कभी कभी tertiary amine की शार समर्थि अमोनिया से कम हो जाती है जब alkyl group का त्रिविम बाधा विन्यास बहुत अधिक हो एक अन्य प्रभाव जो सीधे बंद से तो नहीं लेकिन अंत्राकाशी इस्थान अथ्वा विलायक अणों की माध्यम से हो तो उसे शेत्री प्रभाव कहते हैं inductive effect वर field effect इन दोनों को साथ लेकर ही एक compound के character का अधियन किया जा सकता है दोनों effect को हम साथ लेकर ही compound की nature को आसानी से समझा सकते हैं प्रेणिक प्रभाव के साथ साथ molecule की nature को समझाने के लिए दूसरे प्रभाव भी work करते हैं जिसे शेत्री प्रभाव कहते हैं यह था प्रेणिक प्रभाव के बारे में और कुछ हमने उधारन लिए और उससे इसको समझने की कोशिश की थेंक्यू